यहाँ पर एक क्वेश्चन है IUPAC name of the following. नीचे एक कंपाउंड दे रखा है और इसका सही IUPAC नेम क्या होगा, है ना, ये हमें बताना है। तो यहाँ पर आंसर होगा बी। ये किस तरह से होगा, आइए हम देखते हैं। यहाँ पर कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है इस कंपाउंड में, लेकिन यहाँ पर क्या है, मल्टीपल बॉन्ड्स हैं। तो मल्टीपल बॉन्ड्स में हम किसे प्रायोरिटी दें, किसे प्राथमिकता दें, क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड है और क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है। यानी हम जो है डबल बॉन्ड जहाँ से पास पड़ रहा है उस कार्बन से जो है हम नंबरिंग स्टार्ट करें, है ना, या तो जहाँ से ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा है उस कार्बन को हम सबसे कम नंबर दें नंबरिंग में one two three four five six. तो यहाँ पर ध्यान रखें प्रायोरिटी डबल बॉन्ड को दी जाती है, क्योंकि डबल बॉन्ड का ऐसे स्टार्ट होता है ईन से, ठीक है, और ट्रिपल बॉन्ड का ऐसे स्टार्ट होता है वाई एन ई आइन से। और अल्फ़ाबेटिकली ए बी सी डी में ई पहले आता है किससे, वाई से, इसलिए सबसे पहले जो है यहाँ पर डबल बॉन्ड को प्राथमिकता दी जाती है, प्रायोरिटी दी जाती है। यानी जहाँ से डबल बॉन्ड पास पड़ेगा उस कार्बन को जो है सबसे कम नंबर नंबरिंग में दिए जाएंगे, ठीक है ना। तो नंबरिंग जो है ये लेफ़्ट वाले कार्बन से स्टार्ट की जाएगी, जहाँ से डबल बॉन्ड क्या है पास पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल कार्बन कितने हैं, सिक्स, यानी यहाँ पर ये हेक्सा तो है। तो यहाँ पर जो है डबल बॉन्ड की तरफ से हम काउंटिंग कर रहे हैं, तो वन पर क्या है, डबल बॉन्ड है, तो हम जो है जो हेक्सा है उसके साथ हम डबल बॉन्ड को बोलेंगे। तो क्या हो जाएगा, वन पर हेक्सीन है ना, इन यानी डबल बॉन्ड है ना, और उसको किसके साथ बोला हमने, टोटल कार्बन्स के साथ बोला, हेक्सेन के साथ बोला। तो यहाँ पर क्या है, ये हेक्सीन डबल बॉन्ड को हम इन से लिखते हैं। तो वन पर क्या है, हेक्सीन, और फाइव पर क्या है हमारा, फाइव पर आइन है, है ना, ट्रिपल बॉन्ड है। तो टोटल कार्बन के साथ जो है हम डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी दे रहे हैं, तो उसको बोलेंगे, है ना, सफिक्स के रूप में, अनुलग्न के रूप में, ठीक है। और आखिरी में हम जो है किसको, ट्रिपल बॉन्ड को जो है उसका नंबर देकर फाइव पर क्या है, आइन है, ये लिखेंगे। तो इस तरह से हमारा आंसर होगा बी, वन हेक्सिन और five yne. Thanks for watching.
Video को लाइक कर देना, फटाफट सब्सक्राइब करो।